दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, पैन आधार को लिंक करने की समय सीमा 30 सितंबर तक बढ़ी, पहले 30 जून थी डेडलाइन। जी हाँ, यदि आपने अभी तक पैन कार्ड को आधार के साथ लिंक नहीं कराया है तो करा सकते हैं, क्योंकि पैन आधार को लिंक कराने की समय सीमा बढ़ा दी गई है। केंद्र सरकार ने इसे अब तीन महीने यानी 30 सितंबर 2021 तक बढ़ाया है। 30 सितंबर तक अब कोई भी व्यक्ति अपने पैन को आधार से लिंक करा सकेगा। पहले इसकी डेडलाइन 30 जून थी। जिन लोगों ने अब तक इसे लिंक नहीं कराया है उनके लिए सरकार का यह कदम राहत देने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आप घर बैठे ही इंटरनेट की मदद से इसे आसानी से लिंक किया जा सकेगा। साथ ही यदि आपके पास लैपटॉप या स्मार्टफोन नहीं है तो वे एसएमएस के माध्यम से भी पैन और आधार कार्ड को लिंक करा सकते हैं। इसके लिए आपको अपने रजिस्टर्ड नंबर से U I D P A N, उसके बाद आपका 12 डिजिट का आधार नंबर, स्पेस दे के आपको 10 डिजिट का पैन नंबर टाइप करके five six seven six seven eight या five six one five six one पर एसएमएस भेजना होगा। ऐसा करने के बाद आपके पास लिंक होने की सूचना मैसेज के जरिए भेजी जाएगी। बड़ी खबर, तेजस्वी यादव का बड़ा बयान, दो तीन महीने में गिरने जा रही है नीतीश कुमार की सरकार। जी हां, बिहार में एनडीए सरकार में शामिल पार्टियों में आपसी खींचतान की खबरों के बीच तेजस्वी यादव ने बड़ा दावा कर दिया है। तेजस्वी यादव ने कहा कि दो तीन महीने के भीतर नीतीश कुमार की सरकार गिरने जा रही है। तेजस्वी के इस दावे के बाद बिहार में सियासी सरगर्मी तेज हो गई है। दरअसल नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव कल अपने विधानसभा क्षेत्र राघोपुर के दौरे पर थे। वहां वे लोगों से मिल रहे थे। लोगों ने उनके सामने शिकायतों का अंबार लगा दिया। उनका आरोप था कि सरकार जानबूझकर राघोपुर की उपेक्षा कर रही है। अपने समर्थकों को संबोधित करते हुए तेजस्वी यादव ने कहा कि घबराइए मत, दो तीन महीने में बिहार की सरकार गिरने जा रही है। अगली बड़ी खबर, सीबीएसई के छात्र दसवीं और बारहवीं के डुप्लीकेट प्रमाण पत्र अब पा सकेंगे ऑनलाइन। जी हां, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने कक्षा दसवीं और बारहवीं के छात्रों को बड़ी सहूलियत दी है। जो छात्र अपने डुप्लीकेट एकेडमिक डॉक्यूमेंट पाना चाहते हैं वे अब निर्धारित शुल्क देकर ऑनलाइन प्राप्त कर सकते हैं। सीबीएसई ने इसके लिए एक पोर्टल शुरू कर दिया है। सीबीएसई ने बताया कि ऑनलाइन डुप्लीकेट प्रमाण पत्र पाने के लिए अभ्यर्थियों को अपने घर से ही वेबसाइट www.cbse.nic.in पर लॉगिन करना होगा। मेन वेबसाइट पर डुप्लीकेट एकेडमिक डॉक्यूमेंट सिस्टम के लिंक पर जाकर आवेदन करना होगा। सीबीएसई ने बताया कि कुछ छात्र डॉक्यूमेंट गुम हो जाने या खराब हो जाने के कारण सीबीएसई को डुप्लीकेट डॉक्यूमेंट जारी करने के लिए आवेदन करते थे। पहले छात्रों को सीबीएसई के रीजनल ऑफिस में जाकर आवेदन देना होता था, लेकिन अब इन हाउस पोर्टल विकसित करने से छात्रों को काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी।
अगली बड़ी खबर, पटना एम्स के पास खुला प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र। केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने वर्चुअल माध्यम से किया उद्घाटन। जी हाँ, वर्चुअल माध्यम से केंद्रीय स्वास्थ्य व परिवार कल्याण राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया। पटना एम्स के नजदीक चेदी टोला में खुला प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र राजकुमारी देवी के नाम पर संचालित हो रहा है। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री चौबे ने राजकुमारी देवी और अन्य लोगों से बातचीत कर जन औषधि केंद्र की महत्ता पर चर्चा की। साथ ही मंत्री ने लोगों को जानकारी दी कि इस जन औषधि केंद्र के खोलने से स्थानीय लोगों के साथ ही एम्स के मरीजों को भी जरूरी दवाओं का सहज और सस्ते दर पर उपलब्ध कराया जा सकेगा। अगली बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर समेत उत्तरी बिहार के जिलों में चमकी बुखार के मामलों में इजाफा, एक बच्चे में एईएस की पुष्टि। जी हां, मुजफ्फरपुर समेत उत्तरी बिहार के कई जिलों में चमकी बुखार का प्रकोप बढ़ने लगा है। उमस भरी गर्मी की वजह से चमकी बुखार के मामलों में इजाफा हुआ है। मुजफ्फरपुर के एसकेएमसीएच में भर्ती एक बच्चे में एईएस की पुष्टि हुई है। मरीज की पहचान पारू के फुलवारिया निवासी अखिलेश राय के दो वर्षीय पुत्र सुभाष कुमार के रूप में हुई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एसकेएमसीएच में इस साल कुल बत्तीस बच्चे एईएस व चमकी बुखार से पीड़ित होने के बाद भर्ती हुए। इनमें से सात की मौत हो गई, अभी दो का इलाज चल रहा है, बाकी बच्चे स्वस्थ होकर घर लौट गए हैं। अगली बड़ी खबर, यूपी में ताल ठोकेंगे मुकेश सहनी, अकेले चुनाव लड़ेगी उनकी पार्टी, लखनऊ में होगी पार्टी की लॉन्चिंग। जी हाँ, बिहार सरकार में सहयोगी विकासशील इंसान पार्टी उत्तर प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव में अपना दम दिखाएगी। पार्टी के अध्यक्ष और बिहार सरकार में मंत्री मुकेश सहनी ने बताया कि अगले 2 जुलाई को उत्तर प्रदेश के राजधानी लखनऊ में उनकी पार्टी की लॉन्चिंग है। ज्ञात हो कि वीआईपी बिहार में एनडीए गठबंधन में है और बिहार में इस पार्टी के चार एमएलए और एक एमएलसी है। वीआईपी तीन साल पुरानी पार्टी है। मुकेश सहनी के अनुसार उत्तर प्रदेश में करीब डेढ़ सौ ऐसी सीटें हैं जहां उनकी पार्टी अपने उम्मीदवार को उतार सकती है। उनका कहना है कि निषाद की उपजातियों को मिलाकर कुल आबादी के चौदह प्रतिशत है, उन्हीं निषाद सीटों पर उनकी नजर है। बड़ी खबर, बिहार में अब मछली पकड़ने के लिए बनवाना होगा स्पेशल कार्ड, जाने मछुआरों के लिए सरकार की नई तैयारी। जी हां, बिहार में अब मछली मारने की अनुमति खास लोगों को ही मिलेगी। राज्य की नदियों और सरकारी तालाबों में मछली पकड़ने वाले मछुआरों के लिए अब सरकार बड़ी पहल करने जा रही है। पशुपालन विभाग सरकारी जल स्रोतों में मछली पकड़ने के मामले पर अब गंभीर दिख रहा है और नए नियमों के तहत मछली पकड़ने का काम शुरू कराने की ओर सक्रिय है। अब स्पेशल कार्डधारी मछुआरे ही नदियां या सरकारी तालाबों में मछली पकड़ने का काम कर सकेंगे। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बिहार का पशुपालन विभाग मछुआरों के लिए खास तैयारी कर रहा है। आपको बता दें कि इस बात की जानकारी पशुपालन व मत्स्य विभाग के मंत्री मुकेश सहनी ने दी है। मंत्री का मानना है कि राज्य के राजस्व में हानि नहीं हो, इसीलिए ये भी कदम बेहद जरूरी है।
अगली बड़ी खबर, पटना से तीसरी जनशताब्दी एक्सप्रेस एक जुलाई से चलेगी, रांची से आनंद विहार के लिए भी नई ट्रेन। जी हाँ, कोरोना वायरस संक्रमण के मामले घटने के बाद रेलवे ट्रेनों की संख्या फिर से बढ़ानी शुरू कर दी है। इसी कड़ी में पटना से तीसरी जनशताब्दी कोविड स्पेशल एक्सप्रेस का परिचालन एक जुलाई से शुरू होने जा रहा है। यह ट्रेन पूर्व मध्य रेल के दानापुर डिवीजन के अंतर्गत पटना जंक्शन से पूर्वोत्तर रेलवे के वाराणसी डिवीजन के मंडुवाडीह जंक्शन के बीच चलती है। कोविड स्पेशल ट्रेन के रूप में चलने वाले इस ट्रेन के सभी कोच पूरी तरह आरक्षित रहेंगे। तो वहीं दूसरी तरफ रेलवे ने रांची से आनंद विहार के बीच भी एक नई ट्रेन का ऐलान किया है। पटना रांची और पटना हावड़ा जनशताब्दी कोविड स्पेशल का परिचालन पहले से ही जारी है। बड़ी खबर, बिहार में गरज के साथ तीन दिनों तक बारिश के आसार, ऑरेंज अलर्ट जारी। जी हां, बिहार में मानसून की सक्रियता में कमी के बावजूद स्थानीय प्रभावों से अलग अलग इलाकों में गरज के साथ बारिश और वज्रपात की स्थिति बनी हुई है। वातावरण में काफ़ी नमी है और पिछले दिनों तापमान में हुई बढ़ोतरी की वजह से जगह जगह गरज वाले बादल बने हुए हैं। पिछले 24 घंटे में मौसम के बदलाव की वजह से पटना सहित कई जिलों में अधिकतम तापमान तीन डिग्री तक गिर गए हैं। मौसम विभाग केंद्र के अनुसार झारखंड के आसपास बने चक्रवाती परिसंचरण की स्थिति को देखते हुए सूबे में अगले दो से तीन दिन वज्रपात और बारिश की स्थिति बनी हुई है। हालांकि यह बारिश एक साथ सभी इलाकों में इसलिए नहीं होगी क्योंकि स्थानीय प्रभाव से बने बादलों को किसी मजबूत मौसमी सिस्टम का साथ नहीं मिल रहा है। इसके अलावा मौसम विभाग ने पटना सहित पांच जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में लोगों को अलर्ट किया गया है कि वह खुले आसमान के नीचे और पेड़ के नीचे नहीं रहे, इसमें जान की क्षति हो सकती है। पटना, सिवान, समस्तीपुर, भोजपुर, बक्सर और रोहतास में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में मिले मात्र कोरोना के 207 नए मरीज। जी हां, बिहार में कोरोना दम तोड़ने लगा है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी ताजा आंकड़े के अनुसार पिछले 24 घंटे में कोरोना के मात्र 207 नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही कुल आंकड़ा घटकर तेईस सौ छियानवे तक पहुंच गया है। सबसे ज्यादा नए मरीज पूर्णिया में 20 मिले हैं, जबकि राजधानी पटना में पिछले 24 घंटे में 20 नए संक्रमित मिले हैं। बिहार में कोरोना रिकवरी दर अंठानबे दशमलव तेईस फीसदी हो गया है। लगातार स्थिति में सुधार होता देख सरकार धीरे धीरे पाबंदियों में छूट देने लगी है। बिहार में अभी अनलॉक थ्री लागू है, जिसके तहत कई तरह की छूट दी गई है। हालांकि अभी भी कई तरह की पाबंदियां जारी है। अगली बड़ी खबर, टीकाकरण में देश के टॉप आठ जिलों में शामिल हुआ पटना, कर्मियों ने डीएम को दी बधाई। जी हां, जिला अधिकारी पटना डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के नेतृत्व में पटना जिला अंतर्गत टीकाकरण अभियान ने शानदार एवं उल्लेखनीय उपलब्धि हासिल की है। कोरोना संक्रमण से सुरक्षा एवं बचाव हेतु संचालित टीकाकरण अभियान के लिए पटना जिला को देश के टॉप आठ जिलों में शामिल किया गया है। जिले के तमाम अधिकारियों एवं कर्मियों ने इस उपलब्धि के लिए जिला अधिकारी को कुशल नेतृत्व एवं मार्गदर्शन की सराहना की है तथा उन्हें शानदार उपलब्धि की बधाई एवं शुभकामनाएं दी है।
अगली बड़ी खबर, देश में डेल्टा प्लस वेरिएंट के 50 केस, 11 राज्यों में फैला कोरोना का नया वायरस, इससे दो मरीजों की मौत। जी हाँ, कोरोना वायरस का अब तक के सबसे खतरनाक वेरिएंट डेल्टा प्लस धीरे धीरे देश में अपने पैर पसार रहा है। देश के 11 राज्यों में इसके 50 केस मिल चुके हैं। सबसे ज़्यादा मामले महाराष्ट्र में मिले हैं। महाराष्ट्र में डेल्टा प्लस वेरिएंट के एक मरीज की मौत का मामला सामने आया है। खुद स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने इसकी पुष्टि की है। शुक्रवार को स्वास्थ्य मंत्रालय ने मीडिया को जानकारी दी है कि डेल्टा प्लस वेरिएंट के 50 केस सामने आए हैं। आंध्र प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, केरल, महाराष्ट्र, पंजाब, तेलंगाना और पश्चिम बंगाल में डेल्टा प्लस वेरिएंट से संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है। डेल्टा प्लस वेरिएंट को फैलने से रोकने के लिए स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए हैं। अगली बड़ी खबर, बिहार में शराब की तस्करी पर होगी दोहरी कार्रवाई, ये बड़ा कदम उठाने जा रही है बिहार सरकार। जी हां, बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है। शराबबंदी कानून को लागू किए लगभग पाँच साल हो गए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी शराब तस्करी के मामले लगातार सामने आते रहे हैं। सूबे में शराब की तस्करी को रोकने के लिए राज्य सरकार बड़ा कदम उठाने जा रही है। राज्य में शराब तस्करी करने वाले के ऊपर सरकार अब दोहरी कार्रवाई की तैयारी कर रही है। देश के दूसरे राज्यों से बिहार में शराब की तस्करी करने वाले धंधेबाजों पर पुलिस अब दोहरी कार्रवाई करेगी। बिहार में उनके ऊपर मद्य निषेध कानून के तहत एक्शन लिया जाएगा और साथ ही उनके गृह राज्य और जिले में भी उनके अपराध से जुड़ी रिपोर्ट भेजी जाएगी। माना जा रहा है कि मद्य निषेध कानून के तहत गिरफ्तार कर तस्करों को जेल भेजा जाता है, मगर जेल से छूटने के बाद वे दोबारा शराब की तस्करी में जुट जाते हैं। ऐसे में विभाग ने तय किया कि गिरफ्तारी के बाद चार्जशीट होते ही इसकी जानकारी उनके गृह राज्य और जिला पुलिस को दी जाएगी ताकि उनका पहचान उजागर हो सके। अगली बड़ी खबर, बिहार में बहाली से वंचित इंजीनियरों के लिए अच्छी खबर, वेटिंग लिस्ट से दिया जा सकता है मौका। जी हाँ, भूमि सर्वेक्षण अभियान में संविदा नियोजन के लिए चयनित होने के बाद भी बहाली से वंचित इंजीनियरों के लिए अच्छी खबर है। ये वेटिंग लिस्ट में रखे गए हैं। संभावना यह जाहिर की जा रही है कि बड़ी संख्या में संविदा पर बहाल इंजीनियर सरकारी सेवा में जाएंगे। ऐसा होने पर वेटिंग लिस्ट डिप्लोमा और डिग्री वाले इंजीनियरों को मौका मिल सकता है। विभाग में बहाल अमीनों में अधिसंख्य जूनियर इंजीनियर है। परंपरागत पढ़ाई करने वाले अमीन न मिलने के कारण सिविल डिप्लोमा वाले जूनियर इंजीनियर और आईटीआई प्रमाण पत्र वालों को अमीन के पद पर बहाल किया गया है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार के तीन युवाओं ने माउंट फ्रेंडशिप चोटी पर लहराया तिरंगा, पाँच दिन में की सत्रह हजार फीट की चढ़ाई। जी हां, नालंदा जिले के तीन युवाओं ने पाँच दिन में सत्रह हजार फीट की चढ़ाई की। हिमाचल प्रदेश की कुल्लू मनाली के माउंट फ्रेंडशिप चोटी पर फतह पाई है। वह तिरंगा लहराया है।
दल के तीन सदस्यों ने 19 जून को मनाली से चढ़ाई शुरू की थी। जैसे जैसे माउंट के पास टीम के सदस्य जाते गए, ठंड से कपकपा देने वाले बर्फीली हवाओं के थपेड़े उन्हें रोकने की कोशिश करते, लेकिन वे चट्टानी इरादों के साथ निरंतर आगे बढ़ते गए और ये मुकाम हासिल की। आपको बता दें कि जिन तीन युवाओं ने ये मुकाम हासिल की है, उसमें बीपीएससी पार्ट वन का छात्र 20 वर्षीय गोपाल कुमार, बिहार शरीफ के खंदरपरग मोहल्ला निवासी बारहवीं की छात्रा सत्रह वर्षीय प्रिया गुप्ता और बिहार शरीफ प्रखंड के परोहा गांव निवासी बीएड का छात्र 22 वर्षीय अभिषेक रंजन शामिल है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपके अनुसार क्या बिहार में अगले तीन महीने में सरकार गिरने वाली है या नहीं? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।